तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि बैंक यह की आदार वेरिखेशन हम आन लाइन कैसे करें यह की यह की बैंक आःदार को अब आधार वेरिफिकेशन पर आप क्लिक करेंगे तो यहां पर कुछ गाइडलाइन्स पहले आपको दिये जाएंगे अटेंशन कीप यूर आधार कार्ड हैंडी आधार कार्ड साथ में रखें और यूर बैंक अकाउंट नमर अगर आपको यहां पर लिंक कर रहे हैं तो यह सारी चीजह हैं ठीक है तो आप यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर आपने क्लिक के आधार वेरिफिकेशन पर तो यह पेज आपका खुल जाएगा के वाई सी वेरिफिकेशन अपडेट अब आपको यहां पर जोए कि आपना अकाउंट नमर डालना पड़ेगा बैक आप करेंगे फिर आप जो है कि अपना अकाउंट नमर और मॉबाइल नमर रेट करेंगे फिर आपके सामने के वाई सी वेरिफिकेशन एन अपडेट का एक पेज को लेगा यहां पर देखिए तीन चीजह हैं इनमें ध्यान देने वाली चीज है पहला यह है कि चूज द पर्पर आधार सेडिंग आप आधार क्यों लिंक करना चाहते हैं यह मतलब वह इसको लिंक करके कौन-कौन सी सुभिदा से के लिए के लिए आप लिंक करना चाहते हैं अपर दिए ओधार विध यू आईडिया और लिंक माय आथार तू माई अकाउंट फॉर एई पी एस ट्रांजेक्शन पर पजोनली यानि कि जो आधार बेस्ट ट्रांजेक्शन होते हैं कि मालीजे हम अपने अंगुटे से किसी को पेमेंट करना आया पेमेंट लेना वगरे वो चीज के लिए अगर आपको करना है तो यहां पर फिर्स्ट कि लिए लेना है तो आपको बीच बिलए टिक करना है और माल लिजि ए नौन ट्रांजेक्शन मतलब अधार इसलिए लिंक करना चाहते है सिर्फ जह अपने अंगां में ऐसे लिंक करना चाहते हैं इससे कोई jurisdiction पर पिश के लिए नाई तो आप जो थर्ड option जो क्लिक कर सकते हैं ठीक है उसके बाद में आप इसको क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद में सबसे नीचे यहाँ पे आपका आएगा submit and generate OTP. unite and generate OTP पे click करेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि customer ID और आधार नमर, customer ID आपको यहाँ चूज करना है और आधार नमर यहाँ पर डाला है. यहाँ से करने के बाद में generate OTP पर click करेंगे तो जो है कि आपके सामने OTP जब आधार वाला OTP आप एंटर कर देंगे तो यहां पे जो यू आई डिये की तरफ से आपके सारी डीटेल्स आपके सामने दिख जाएगी यहां पर देखें नहीं हम आपका आ जाएगा पिंकोड जो जो कुछ भी आपका डीटेल्स होगा तो उसको आप यहां से एक बार क् देलग तो नहीं और उसके बाद मैं आपको सब्मेट कर देना subject करेंगे तो आपके पास में, की लास्ट पेस एस तरह का रहे गा और यहां पर आपका अकाउट नम्र दिया होगा कि कौन सा अपने लिंक किया है यहां पे आपका एक मेसेज अपियर हो जाएगा यह रिक्वेस्ट फॉर अधार लिंकिंग ऑथेंटिकेशन हैस बिन सब्मिक्टेट सक्सेस्टुली एंड वी वेरिफाइड एड़ इस तरह से जो है कि आप ऑनलाइन बैंक अपना अधार लिंक कर सकते है यह अपने अभी तक लिंक नहीं किया है बैंक अपना अधार कर तो इस तरह से आप लिंक करा सकते हैं और खर बैठे आराम से उम्मिद करता हूं दोस्तों आप लोंको यह वीडियो पसंद आया होगा और दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएए जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं धन्यवाद है